हाय गाइस, इस वीडियो में हम लोग बात करते हैं Graphical User Interface की, यानी कि Graphical User Interface क्या होता है, जी यू आई क्या होता है, या फिर इसको गुई भी बहुत लोग बोलते हैं, ठीक है। सो Graphical User Interface क्या होता है? The graphical user interface is a type of user interface that allows user to interact with application और program through graphical icons and visual indicators, ठीक है। यानी कि आप अपने यूज़र को एक ब्लैक स्क्रीन कमांड प्रॉम्प्ट जैसा नहीं देने के बजाय एक मेन्यू वाला इंटरफेस देते हैं जिसमें कि वो आसानी से क्लिक करके भी अपना काम कर सके। जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास बहुत दिनों से विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ एक एप्लीकेशन आता है जिसे कि हम लोग कहते हैं कैलकुलेटर, और भी बहुत सारे हैं बट ये इजी एग्जांपल है। ये हमारा एक Graphical User Interface है, ठीक है। इसमें आपको कुछ भी आप कीबोर्ड से तो लिख ही सकते हैं, साथ में आप यहाँ से भी लिख सकते हैं, और जिस भी बटन को क्लिक करना चाहें, जो भी आपको यूज़ करना है वो आप आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं, ज़्यादा यूज़र को दिमाग लगाने की इसमें आवश्यकता नहीं पड़ती है। साथ में आप देखें कि यहाँ आपको एक मेन्यू भी मिलता है इस तरीके से, ठीक है। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, मिनिमाइज, मैक्सिमाइज, क्लोज वगैरह सब कुछ, बटन वगैरह बहुत कुछ मिल जाता है इसमें, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, ये जो है पूरा एप्लीकेशन है, इसको हम लोग कह सकते हैं कि ये एक Graphical User Interface है जिसमें कि जिससे कि यूज़र अच्छे तरीके से इंटरेक्ट हो सकता है और वह समझ सकता है, यानी कि वह प्रोग्राम पर ज़्यादा ध्यान न देकर अपने टास्क पर ज़्यादा फोकस कर पाता है यूज़र। अगर आप उसको ऐसा देते हैं तो उसको दो नंबर ऐड करना है तो वो डायरेक्ट करेगा यहाँ सेवन प्लस एट, ठीक है, और उसका रिजल्ट मिल गया। अगर आप वही ब्लैक स्क्रीन में दें, यानी कि कंसोल में दें, तो उसको सबसे पहले पूछा जाएगा कि क्या आप इंटर करना चाहते हैं या फिर इंटर फर्स्ट नंबर, वो पढ़ेगा फिर इंटर करेगा फिर इसको रिजल्ट मिलेगा। उसमें यूज़र को मज़ा नहीं आता है अगर देखा जाए तो। हम ही लोगों को, को अगर हम लोगों को अगर वैसा मिल जाए, एज यूज़र मैं बात कर रहा हूँ, प्रोग्रामर्स की नहीं, एज यूज़र अगर उस, उस तरीके का चीज़ हमें मिल जाए तो हमें अच्छा नहीं लगता है। लेकिन अगर इस तरीके का एक यूज़र इंटरफेस रहे, Graphical User Interface रहे, तो हम इसको आसानी से काम कर सकते हैं। हालांकि प्रोग्रामर्स जो होते हैं वो कमांड प्रॉम्प्ट में ज़्यादा काम करना पसंद करते हैं, मतलब कीबोर्ड से उनको ज़्यादा काम करने में अच्छा लगता है रेदर देन माउस। बट एक नॉर्मल यूज़र माउस से ज़्यादा काम करना पसंद करता है इस तरीके से क्लिक करके, ठीक है, और या, और या फिर मेन्यू का इस्तेमाल करके, मेन्यू का इस्तेमाल करके। ओके, सो यही है Graphical User Interface आसान शब्दों में। Thanks for watching.